बिस्मिल्ला रह्माने रहेम, वेलकम तो SSS एडुकेशनल चैनल, असलाम अलेकुम स्टुडेंट्स, इस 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 वीडियो फोर थे थर्ड यूनेट, तैटल अफ यूनेट इस रिप्रोडक्शन इन प्लांट्स, विट अपिश्री सिक्स वीडियो में हमने चैप्टर की रीड हैंगे और एक तरह से पूरे चैप्टर की हमारी रिविजिन हो जाएगी, इस की पॉइंट्स आर वेरी इंपोरेंट्स, इन में से बन सकते हैं, यह फिलिन्द ब्लैंक्स या औब्जेक्टिव टाइट कुर्स्टिन्स जो आपके पेपर में आते हैं, वो अकसर इन में से ब दकन सकते हैं, तो इनको कभी एग्नोर ना किया कीजी, एक दफा जरूर पढ़ लें, प्लांट्स परफॉर्म बोथ ऐसेक्श्वल अंड सेक्शुल रिप्रोडक्शन, प्लांट्स के दो तरह के तरीके हैं, रिप्रोड़क्शन की एक ऐसेक्श्वल और दूसरा सेक्श्व एक प्रोड़क्शन के मुख्तलिफ मैथर्ज आपने पड़े हैं और उनके नाम कटिंग ग्राफ्टिंग एंड लेयरिंग है अटिपिकल फ्लावर कंसिस्ट आफ सैपल्स पैटल्स स्टेमन्स एंड कार्पल्स एक आम फूल यानि एक फूल जो आम तोर पर हमारे एक गिप पाया जाता है वो उसमें सैपल्स भी होते हैं पैटल्स भी होते हैं स्टेमन्स भी होते हैं और कार्पल्स भी होते हैं एक बाद बाद बतादो मिटा के सैपल्स और पैल्स को हम वेजनेटी टेटिटिफ पार्ट साफ द प्लांट जब के शियर को हम स्टेमन्स और कारपल्स को हम रिप्रोडक्टिव पार्ट अफ ध प्लांट चे ते हैं And cross pollination, pollination की दो किसमे हैं, एक self pollination कहलाती है और एक cross pollination कहलाती है When pollen from the stamen of a plant is transferred to the stigma of the same flower, the process is called self pollination Self pollination में बच्चो आपने ये याद रखना है कि pollens stamen से stigma में जाते हैं, ये तो pollination है लेकिन अगर उसी फूल की, उसी एक ही फूल के stamen से stigma में जाएं, तो वो भी self pollination है और अगर उसी प्लांट के किसी दूसरे फूल तक जाएं, तो उसको भी self pollination कहा जाता है When pollen from the plant stamen is transferred to another plant stigma, ये another plant stigma आपने जरूर याद रखना है कि cross pollination में किसी दूसरे पूदे के stigma तक पहुँचते हैं अलबता same species, same species का क्या मतलब है, species कहते हैं किसम हो, ठीक है तो किसम वही होनी चाहिए, ऐसा नहीं हो सकता कि रोज के पौदे की pollination मकई के पौदे से हो जाए, मेस से हो जाए या वीट के पौदे से हो जाए, बलके रोज की pollination रोज से ही होगी, sunflower की pollination से ही होगी तो cross pollination और self pollination में सिरफ ये फरक है, कि self pollination में एक ही पौदे के दो फूल हो सकते हैं, या एक ही फूल involved होगा जबके cross pollination में दो मुखतलिफ पौदों के फूलों के दरमियान pollen grains का तबादला होगा those plants which are insect pollinated bear brightly colored flowers which attract insects, जो plants insects के जरिये pollination होती है जिनकी तो उन में बहुत खुबसूरत रंगों के bright का मतलब है शोख, brightly colored flowers होते हैं क्योंकि उन्होंने insects को attract करना होता है the process of fusing male and female sex cells is called fertilization, male or female sex cells के मिलने से zygote बनता है और इस process को हम fertilization केते हैं, a zygote is formed as a result of fertilization which becomes the plant embryo inside the seed और fertilization के निक तीजे में zygote बनता है जिसको जो आखिरकार फिर plant embryo बनता है, embryo छोटा पौदा होता है, बिल्कुल छोटा सा उसको हम embryo कहते हैं, inside the seed और यह होता, बन्दब seed के अंदर अब यह कोई पौदा मटी में नहीं होता, बलके यह बिल्कुल बीज के अंदर जो निशान होता है पौदे का और बिल्कुल छोटा सा माइक्रोस्कोपिक अगर आप देखना चाहें तो kompalsy होती है walls of the ovary store food and make a fruit fruit, ovary जो के female reproductive part है, उसकी दिवारों में खौराक जम होती है और यही खौराक fruit कहलाती है आपने देखा होगा के हमेशा fruit के बीच में बीज होता है, ठीक है, जैसे माल्टे को अगर काटें तो माल्टे के बीच में बीज होता है इर्द गिज माल्टे का जूस होता है, इसी तरह आम को गराब देखें तो आम के बीच में गुछली होती है, वही उसका बीज है और इर्द गिज उसके जो लेयर है वो आम का गुदा कहलाती है तो वो जो फूड स्टोर की जाती है, वो फूट होता है और असल में पौदा वो फूड इसलिए स्टोर करता है कि वो उसके बीज के काम आह सके